Hi friends, welcome back to my channel Khushboo beauty studio. Friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसा कि सबको पता है विंटर का सीज़न आ गया है और सबके सब परेशान होंगे अपनी ड्राई स्किन से, जो खिंची खिंची स्किन रहती है, कितना भी कुछ कर लो फिर भी ड्राई रहती है। उसके लिए एक सॉल्यूशन है oil massage. अगर आप वीकली या वीक में टू टाइम oil massage करते हो तो आप ये परेशानी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हो। जिन लोगों की बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन होगी वो आ, हमेशा भी ये मसाज करेंगे तो भी उनके लिए बहुत अच्छा है। नाइट में सोते वक्त अच्छे से oil massage करके सो जाना। और वो मसाज कैसे करते हैं वो मैं अभी आपको ये वीडियो में बताने वाली हूँ, तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, सारे स्टेप्स को ध्यान से देखना और अच्छे से फॉलो करना। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो।
तो यहाँ पे मैंने लिया है Patanjali का coconut oil, जो virgin coconut oil है। इससे ये हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। उसको मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। फ्रेंड्स, coconut oil आप डेली यूज़ में एज अ मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हो, बट वो virgin coconut oil होना चाहिए। जो हम हेयर में अप्लाई करते हैं वो नहीं होना चाहिए। ये जो भी ऑयल ये मैंने लिया अपने बाउल में, उसको अच्छे से फेस पे अप्लाई कर लिया है। अगर आपके पास virgin coconut oil नहीं है तो आप कोई भी मॉइस्चराइज़र से भी मसाज कर सकते हो या ऑलिव ऑयल से मसाज कर सकते हो। और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप जो देसी घी होती है ना आपके घर पे, वो भी अप्लाई कर सकते हो, उससे मसाज कर सकते हो। जो गाय की घी होती है उससे बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। फ्रेंड्स, आप मसाज को बहुत ही ध्यान से देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, ठीक है। और मसाज हमेशा अपवर्ड में ही करना है, कभी भी डाउनवर्ड में नहीं करना चाहिए। जो भी मसाज आप करते हो फेस पे उसको ऊपर के साइड ही करना चाहिए, ठीक है। तो आप मसाज स्टेप्स बहुत ही अच्छे से देखिए और उसको फॉलो कीजिए, गलती मत कीजिए बिल्कुल भी मसाज, क्योंकि वो बहुत मायने रखता है। गलत मसाज नहीं करना चाहिए। और उसके बाद हाँ, मैं आपको बता रही थी कि अगर आपके पास गाय का घी है तो आप उससे भी मसाज कर सकते हो, वो नहीं है तो दूध की मलाई होती है, आप उससे भी मसाज कर सकते हो। तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, आप देखिए आपको किससे मसाज करना है, जो भी आपके पास ईजिली अवेलेबल हो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं मसाज कर रही हूँ और मसाज हमेशा नाइट के टाइम ही करिए फ्रेंड, क्योंकि जब हम नाइट में मसाज करके सोते हैं ना तो जो पूरी रात हमारे मसल्स और ये सब रिलैक्स होकर ब्लड सर्कुलेशन जब बहुत अच्छे से होता है ना, तो जब हम मॉर्निंग में उठते हैं तो हमारी स्किन बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही नरिशमेंट, बहुत ही अच्छी स्किन लगती है, ठीक है। और ये कान के पीछे बिल्कुल मत भूल भूलिए मसाज करना। यहाँ पे हमारे प्रेशर पॉइंट होता है, बहुत रिलैक्सेशन लगता है, तो यहाँ पे मसाज करना बिल्कुल मत भूलिए। ये देखिए, ये सारे स्टेप्स आप बहुत अच्छे से फॉलो कीजिए और वीक में वन टाइम मसाज करना ही चाहिए। अभी तो जैसे ठंड का मौसम आ रहा है तो अभी तो बहुत अच्छा है हमारे स्किन के लिए, बट अगर बहुत गर्मी है तो आप फिफ्टीन डेज़ में एक बार मसाज करके हल्का सा वाइप्स करके सो जाइए, अगर आपको ऑयल रख के नहीं सोना है तो। क्योंकि जिनकी ऑयल और जिसकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है वो ऑयल से मसाज नहीं करके जो जेल जेल वाला आता है ना मॉइस्चराइज़र ऑयल स्किन के लिए, आप उससे मसाज कर सकते हो। जब बहुत ऑयली जो एक्ने वाली स्किन है ना वो मसाज नहीं करें क्योंकि उनको और एक्ने हो सकते हैं। लेकिन जिसकी ड्राई स्किन है, नॉर्मल स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है, वो ये मसाज ज़रूर कीजिए। मैं अपने लिप्स पे भी मसाज कर रही हूँ, ये देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है लिप्स, क्योंकि अभी विंटर का टाइम है तो लिप्स भी बहुत ड्राई ड्राई हो जाते हैं। ठीक है, अभी अच्छे से इसको मसाज कर लेना है, पूरे फेस पे भी अच्छे से मसाज कर लिया है फ्रेंड्स। मसाज से क्या होता है ना कि हमारा ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगता है। जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता है तो स्किन हमारी बहुत ही खिली खिली सी दिखती है। तो फेस पे मसाज बहुत ज़रूरी है, डेली नहीं ज़रूरी है बट वीक में वन टाइम तो बहुत ज़रूरी है। जैसा मैंने आपको बताया था, स्क्रब का वीडियो भी बताया था मैंने वीक में स्क्रब करने के लिए, तो आप ये स्टेप्स स्क्रब के बाद भी कर सकते हो। नाइट में स्क्रब करो, फिर coconut oil या जिस जो भी आपके पास अवेलेबल उससे मसाज कर लो, तो भी बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो कुछ चीज़ें हैं जो आप वीक में फिफ्टीन डेज़ में अगर आप फॉलो करते हो तो आपकी स्किन की छोटी-छोटी जो प्रॉब्लम्स है वो धीरे-धीरे कैसे ख़त्म होने लग जाएगी पता नहीं चलेगा। जिसको बहुत टाइम से पहले रिंकल्स आ रहे हैं, एंटी एजिंग, तो ये मसाज जो अगर हम फॉलो करते हैं ना तो उससे एंटी एजिंग का भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। डार्क सर्कल है, कुछ है तो मतलब धीरे-धीरे एक्ने मार्क है, पिगमेंटेशन है, तो धीरे-धीरे सारी स्किन की प्रॉब्लम ख़त्म होने लग जाती है। आपको पता ही नहीं चलेगा आपकी स्किन धीरे-धीरे कैसे जो भी रिंकल्स और पिगमेंटेशन के मार्क, डार्क स्पॉट्स ये सब रहते हैं ना, वो कैसे ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन आपको ये फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। और डेली के लिए मैंने जो आपको स्किन केयर का वीडियो बताया था वो आप जाकर देख सकते हैं, स्क्रब का भी वीडियो आप देख सकते हैं जाके, और या फॉलो ज़रूर कीजिए, इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, बहुत ही नरिशमेंट मिलेगा आपकी स्किन में। जो आप बहुत डल डल सी स्किन अगर दिखती है आपकी तो आप ज़रूर कीजिए। ये देखिए कुछ प्रेशर पॉइंट्स है फोर हेड्स के बिल्कुल सेंटर से ऊपर गए, और जो आईब्रोज़ का आर्च होता है वहाँ से एंड कॉर्नर से, और जो मैंने ईयर के पीछे बताया था वो वहाँ पे, इस ये एक बहुत अच्छे प्रेशर पॉइंट है। मसाज के टाइम ये प्रेशर पॉइंट ज़रूर दीजिए। देखिए स्किन एकदम सॉफ्ट हो गई है, बहुत ही स्मूथ हो गई है स्किन। आप जब आप ये करोगे तो आप खुद भी फील करोगे, उसके बाद आप सो जाइए। जब आप मॉर्निंग में उठोगे तो स्किन बहुत अच्छी एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट लगेगी, आप बिल्कुल फील ही नहीं होगा ड्राइनेस। और जो भी मैंने एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लिया था उसको मैं अपने हैंड में एप्लीकेशन कर लूँगी, क्योंकि वेस्टेज नहीं करना। और एक बार अगर उसको निकाल के हाथ लगा दो तो वापस बॉटल में भी मत डालिए, ठीक है। और अपने फेस को वॉश पहले ज़रूर कर लीजिए मसाज के पहले। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, तब तक के लिए bye bye and take care.